मैं विधायक नहीं खरीदता। नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, मैं हूं अदिति, स्वागत करती हूं MP News के खास कार्यक्रम में आपका। जी हां, हाल ही में पूर्व मुख्यमंत्री ने कुछ इस प्रकार का बयान दिया है कि मैं विधायक नहीं खरीदता और कांग्रेस की जो लगातार पलायन जारी है विधायकों के कांग्रेस पार्टी से, इस पर पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने बड़ा आरोप लगाते हुए एक बयान दिया है कि इन सब के पीछे जो विधायकों का पलायन जारी है, इन सब के पीछे बीजेपी जिम्मेदार है। क्या है पूरा मामला, जानेंगे हमारे संवाददाता शार्दुल से। शार्दुल, ये जो पूरा मामला है, विधायकों के पलायन का जो क्रम है वो जारी है, मार्च से जारी है, सिंधिया जी के साथ 22 विधायक आ गए और अब भी धीरे-धीरे लगातार इन, इन विधायकों का पलायन जारी है। तो क्या लगता है कि जहां कमलनाथ जी आरोप लगाते हुए बयान दे रहे हैं कि इन सबके पीछे बीजेपी जिम्मेदार है और बीजेपी विधायकों की खरीद फरोख्त कर रही है, तो क्या है पूरा मामला, इस पर थोड़ा प्रकाश डालें।
बिल्कुल अदिति, मध्य प्रदेश की सियासत में दल बदल आज भी जारी है। जो मार्च से शुरू हुआ था, सिंधिया समर्थकों का बीजेपी में जाना शुरू हुआ था, उसके बाद आखिर ये सवाल उठ रहा है कि क्या मध्य प्रदेश की कांग्रेस से विधायकों का जो एक मन है वो उब चुका है या मतलब विश्वास उठ चुका है? क्यों जो विधायक हैं वो लगातार एक के बाद एक, एक के बाद एक करते हुए कांग्रेस पार्टी को छोड़कर बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं? तो इसको लेकर लगातार सवाल भी उठ रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस इस मामले में अपने आप को कमज़ोर साबित कर रही है। सिर्फ बयानों के जरिए कांग्रेस अपनी बात कह पाती है। हाल ही में जो राहुल लोधी द्वारा उपचुनाव के ठीक ऐन मुहाने पर बीजेपी ज्वाइन की गई है, उसको लेकर कमलनाथ का एक बार फिर बयान आया है। कमलनाथ ने कहा है कि हम मैं विधायक खरीदता नहीं हूँ और इस तरह से उन्होंने शिवराज सिंह चौहान और भाजपा पर विधायक खरीदने का आरोप लगाया है। तो ये खरीद फरोख्त के आरोप कांग्रेस पहले से ही लगाती आ रही है और लगातार जो कांग्रेस के विधायक हैं, नेता हैं, उनका भाजपा में जाना जारी है। अब हद हो चुकी है, जबकि 28 विधानसभा सीटों पर मध्य प्रदेश में चुनाव होने जा रहे हैं। ऐसे में ऐन मुहाने पर एक और विधायक कांग्रेस का भाजपा ज्वाइन करता है तो एक और विधानसभा सीट रिक्त हो चुकी है। हालांकि उस रिक्त सीट पर चुनाव, जो उपचुनाव होना है वो छः महीने बाद होंगे। हाल ही में जो चुनाव होना है उसके साथ नहीं होंगे, लेकिन फिर भी देखा जाए तो क्या कांग्रेस से जो कांग्रेस के नेता हैं या विधायक हैं उनका जो विश्वास है वो उठ चुका है? आखिर सवाल ये उठ रहा है इस मामले।
शार्दुल, बिल्कुल, क्योंकि लगातार देखा जा रहा है जब सिंधिया जी के साथ बाकी विधायक भी आ गए, इसके बाद अब जब कमलनाथ जी ने यह आरोप लगा दिया है कि बीजेपी इसके पीछे जिम्मेदार है, वो विधायकों की खरीद फरोख्त कर रही है, बाजार खोलकर बैठी है बीजेपी और इस रणनीति पर काम कर रही है कि जो आए उसे खरीद लो, क्योंकि कमलनाथ ने यह भी कहा कि कहीं ना कहीं बीजेपी को यह डर लग रहा है, चुनाव परिणाम से डर कर वो इस रणनीति पर काम कर रही है। और इसके अलावा भी तमाम हथकंडों को लेकर कमलनाथ ने बयान दिया है, क्या इस पर कहना चाहेंगे आप?
बिल्कुल, मध्य प्रदेश के जो पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ हैं उन्होंने इस बयान के साथ यह बयान भी जारी किया है कि लगातार हमारे जो विधायक हैं, जो उनकी पार्टी में हैं अभी, उन पर उनके पास बीजेपी के नेताओं के लगातार फ़ोन आ रहे हैं, वो एडवांस पैसे देने को तैयार हैं और उनको पैसे का लालच देकर वो अपनी पार्टी में शामिल कर रहे हैं। इस तरह के आरोप कमलनाथ द्वारा लगातार पिछले समय से लगाते आ रहे हैं वो, और अभी हाल ही में भी उन्होंने इसी तरह का बयान दिया है।
जी। जी।
तो ऐसे में सोचना होगा कि क्या इस बयान में सत्यता है या वास्तव में जो नेता हैं या विधायक हैं वो कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में जा रहे हैं, इस पर सत्यता क्या है ये तो खैर स्पष्ट नहीं है, लेकिन जो लगातार पलायन जारी है या जो कांग्रेस पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल होने का क्रम जो जारी है नेताओं का, उसको लेकर अब सियासत में इस तरह की जो सवाल हैं वो तेज उठ चुके हैं कि क्या जो जनता जिस तरह से जनप्रतिनिधियों को चुनती है तो क्या उनका कोई वजूद नहीं है, वो किस तरह से कब अपनी मनमर्जी का इस्तेमाल कर पार्टी बदल लेते हैं और जो जनता है वो अपने आप को ठगा हुआ महसूस करती है।
जी।
तो इस तरह से नेता लोग या तो अपने निजी स्वार्थ के लिए इस तरह के कदम उठाते हैं या फिर जो पार्टी में वैचारिकता है दोनों के आपस में, नेताओं की नेताओं के जो विचार हैं पार्टी में मिल नहीं पाते हैं, शायद इसलिए इस तरह के कदम उठाए जाते हैं। तो इसको लेकर अब सवाल उठने लगे हैं।
शार्दुल, बिल्कुल सही, क्योंकि अब देखा जा रहा है जनता जिस विधायक पर भरोसा कर कर वोट देती है, अगली बार वो किसी और पार्टी में नजर आता है, क्योंकि हाल ही में कुछ ऐसा नजारा नजर आ रहा है, क्योंकि जब 2018 के चुनाव हुए थे उस पर जब जनता ने कांग्रेस के कुछ विधायकों पर भरोसा कर कर वोट दिया, लेकिन अब वो भाजपा में नजर आ रहे हैं। अब आखिर कितनी सत्यता है कमलनाथ जी के इस बयान में और इन आरोपों में, ये तो चुनाव परिणाम ही बताएंगे। क्या सच में बीजेपी चुनावी परिणाम के डर से इस प्रकार के सच में हथकंडे अपना रही है या फिर ये सिर्फ एक हवा में की गई बात है। धन्यवाद शार्दुल तमाम जानकारियों के लिए। जो भी अपडेट्स होंगे उपचुनाव से जुड़ी हुई, इसके साथ ही जो भी अपडेट होंगे इन बयानों से, क्योंकि लगातार इस वक्त उपचुनाव के बीच सियासी गलियारे काफी गर्म है, इस तरह के बयानों से लगातार सामने आ रहे हैं, तमाम तरह के बयान, निचले स्तर के बयान भी आ रहे हैं। जो भी अपडेट्स होगी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। ताजा अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए MP News. धन्यवाद।